नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ एक नई अपडेट। और बेटा, ये अपडेट होने वाली है DDMA की नई गाइडलाइंस से। तो इस गाइडलाइन में लिया गया है स्कूल में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए एक फैसला। तो उसी फैसले को देखने के लिए आपको देखनी होगी ये वाली वीडियो। और बेटा, इसी के साथ अगर आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें अपडेट रहने के लिए। इसके अलावा अपने model test paper, practice paper, answer keys, marking scheme, इन सब की जानकारी भी आपको शिक्षा प्रवाह पर मिलती रहेगी। तो वीडियो शुरू करते हैं बेटा। ऑफलाइन पढ़ाई जारी रखने पर, यानी कि स्कूल खुले रखने पर और कोविड के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए राजधानी यानी कि दिल्ली में प्रतिबंधों पर फैसला लिया गया है, लिया जाने वाला था और लिया भी जा चुका है, जो 20 अप्रैल 2022 की बैठक में होने वाला था। तो प्राप्त जानकारी के मुताबिक DDMA की बैठक में यूपी और हरियाणा सरकारों द्वारा दिल्ली से सटे जिलों में महामारी के बढ़ते मामलों पर नियंत्रण हेतु लागू किए गए नियमों पर चर्चा की जानी थी, जो कि बैठक कंप्लीट हो चुकी है, चर्चा पूरी हो चुकी है और अब आ गई है उस चर्चा की पूरी डिटेल। क्या है वो डिटेल? तो DDMA ऑन delhi school, यानी DDMA का दिल्ली के स्कूलों पर कहना है कि आज 20 अप्रैल 2022 को बैठक में स्कूलों ने, स्कूलों को फिलहाल खोले रखने पर सहमति बनाई गई है। यानी कि DDMA की इस बैठक में जो कि 20 अप्रैल को थी, उसके अंदर स्कूल फिलहाल खुले रहेंगे। उसके लिए एक अलग से एसओपी का पालन करना होगा, ठीक है, और वो एसओपी DDMA जल्दी ही जारी कर देगी। इसके अलावा क्या कहना है DDMA का, तो भले ही दिल्ली में कोविड महामारी के संक्रमण के मामलों में एक बार फिर से तेजी देखी जा रही है, लेकिन राजधानी के स्कूल फिलहाल खुले रखने पर ही DDMA ने फैसला लिया है। कौन सी बैठक में? 20 अप्रैल 2022 की बैठक में। दिल्ली के उपराज्यपाल की अध्यक्षता में हुई DDMA की बैठक में फैसला लिया गया कि स्कूलों में ऑफलाइन कक्षाएं जारी रहेंगी। हालांकि स्कूलों में कोविड को लेकर अधिक सावधानी बरतनी होगी। दिल्ली के सभी स्कूलों में कोविड को ध्यान में रखते हुए पालन किए जाने वाले स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स यानी कि एसओपी को जल्दी ही जारी किया जाएगा और इन निर्देशों का पालन सभी स्कूलों को करना होगा। इसके अलावा क्या मुख्य बात, बातें हुई इस बैठक में, तो ऑफलाइन क्लासेस जारी रहेंगी, सबसे पहला ये जो एसओपी दिया जाएगा DDMA की तरफ से उसका पालन हर स्कूल में किया जाएगा। सार्वजनिक स्थलों पे जो मास्क नहीं लगाने वाला, ऐसे हो गया था ना कि चलो मास्क लगाओ मत लगाओ, तो वो दोबारा से मास्क प्रॉपर आपको लगाना है, नहीं लगाओगे तो पाँच सौ रुपये का जुर्माना होगा। आरटीपीसीआर पॉजिटिव मामलों को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजा जाएगा। तो ये थी कुछ ज़रूरी बातें जो DDMA ने फैसला लिया है दिल्ली में offline school शिक्षा पर। तो बेटा एसओपी को देखने के लिए और बाकी अपडेट्स को देखने के लिए आप सबसे पहले शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए।